Hello student, question number 16. Let R be the relation in the set N. मतलब आर एक relation है जो सेट एन में बिलोंग करता है, लेकिन एन क्या है यहाँ पे? N is a natural number. Clear? Given by the relation. Relation क्या गिवन है? In curly bracket a comma b such that a equals to b minus two. मतलब ए की वैल्यू कैसी रहेगी? बी में से हम टू को माइनस करेंगे तो ए की वैल्यू आ जाएगी, राइट? ये relation गिवन है। But b is greater than six, मतलब जो बी की वैल्यू है हमेशा कैसी रहेगी? सिक्स से बड़ी। अब आपके पास चूज द करेक्ट गिवन है, मतलब हमारे पास चूज द करेक्ट आंसर हमें फाइंड करना है। A option is two comma four is belongs to R, B option is three comma eight belongs to R, and the C option is six comma eight belongs to R, and the last D, D option is eight comma seven is belongs to R. अब हम एक एक करके केस को चेक करेंगे। ये स्पेस मैंने आंसर के लिए छोड़ दी, यहां से कंटिन्यू करते ए के लिए, राइट? अब यहाँ पे गिवन है two comma four is belongs to R, right? अब टू कॉमा फोर में बी की वैल्यू कितनी है? फोर है। क्या ये ग्रेटर देन सिक्स है? क्या ग्रेटर देन सिक्स है? क्या? रॉन्ग, मतलब four is less than six. ये तो मैं फिर भी कैलकुलेट करके आपको बता रही हूँ, आप यहीं से देख के अंदाजा लगा सकते हैं कि फोर सिक्स से छोटा है, it means A is wrong, मतलब ए, ए ऑप्शन क्या हो गया आपका? रॉन्ग ऑप्शन, मतलब ए गलत हो गया। अब बचे तीन ऑप्शन, क्लियर? बी ऑप्शन के लिए चेक करके देखेंगे। ऑप्शन क्या गिवन है? Three comma eight is belongs to R. तो देखिए वो क्या है हमारे पास? A equals to B minus two, तो ए की पोजीशन पे रखा थ्री, बी की पोजीशन पे एट माइनस टू, तो ये देखिए थ्री कॉमा सिक्स, ये इक्वल है क्या? नहीं है, इक्वल आना चाहिए क्योंकि एट ले सकते क्योंकि ग्रेटर देन सिक्स बोला है। तो हम चेक करके देखेंगे कि ए की पोजीशन पे थ्री रखा है, बी एट माइनस टू कितना आ रहा है, ये इक्वल है क्या? नहीं, तो ये भी कैसा हो गया हमारे लिए? रॉन्ग, मतलब बी ऑप्शन भी गलत, राइट? सी ऑप्शन देखते हैं, राइट? सी वैसे भी ग्रेटर देन सिक्स है, मतलब करेक्ट है, मतलब हम देख लेते हैं six comma eight belongs to R, तो ए की पोजीशन पे सिक्स रखा, बी माइनस टू मतलब सिक्स इक्वल्स टू सिक्स, मतलब ये कैसा हो गया? करेक्ट हो गया, मतलब इक्वल आ रहा है, मतलब हमारा सी ऑप्शन देखे जाए तो करेक्ट है। बट हम डी भी चेक कर लेते हैं कि इक्वल है या नहीं है।
यहीं से क्लियर तो हो गया कि सी ऑप्शन इज करेक्ट, पर डी भी चेक कर लेते कि जैसे eight comma seven is belongs to R, तो eight equals to seven minus two, तो सेवन माइनस टू कितना होता है? Five. It mean this is not equal, मतलब ये भी कैसा हो गया? रॉन्ग। लेकिन हमें तो हमारा आंसर सी ऑप्शन पहले ही मिल गया, तो हमारा सी ऑप्शन क्या है? करेक्ट। क्या है? Six comma eight is belongs to R. अब आप देख सकते हैं कि टू इक्वल्स टू अगर हम लिखते हैं फोर माइनस टू, तो ये भी टू टू के इक्वल आ जाता है अगर डायरेक्ट relation लगाते। बट ये relation यहाँ पे रॉन्ग क्यों हुआ? सिर्फ इस फोर के कारण। क्यों? क्योंकि फोर कैसा है? सिक्स से छोटा है, और यहाँ पे क्लियर बोला है कि B is greater than six, तो सिर्फ इस फोर के कारण ये क्या हो गया? रॉन्ग हो गया। तो हमारा correct option is C six comma eight is belongs to R.